हाय हेलो नमस्ते, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल पर Rajasthan Adda247 पर। मैं सोनिया चहल आपको कराने वाली हूँ बायोलॉजी, और हम पहले कर चुके हैं एल्गी के बारे में पढ़ चुके हैं, शैवाल के बारे में पढ़ चुके हैं, ठीक है, फंजाई के बारे में पढ़ चुके हैं, साथ में हम ब्रायोफाइट्स के बारे में भी पढ़ चुके हैं, और आज हम शुरू करने वाले हैं टेरिडोफाइट्स के बारे में। तो भैया ये आप देख सकते हो, ये फोटोज हैं, आप ये देख पा रहे होंगे कि टेरिडोफाइट्स कुछ किस तरह के होते हैं। देखो इसमें हमारे यहाँ पे फर्न्स आते हैं, क्या आते हैं, फर्न्स आते हैं, या हॉर्स टेल, या फिर हॉर्स टेल। ये घोड़े की पूंछ मत समझ लेना असली वाली, ये ना भाई प्लांट का नाम है, टेरिडोफाइट वाला नाम है। तो टेरिडोफाइट वाले प्लांट्स जो हैं वो किस तरह के प्लांट्स हैं, ये क्या है भैया टेरिडोफाइट्स। सबसे पहले तो ये कि टेरिडोफाइट्स ना हम सबने कहाँ देखे कॉमनली, हमने देखा तो होगा ना सजावट के टाइम पे हम रखते हैं घरों में, छोटे छोटे पौधे रखते हैं, छोटे छोटे क्या बड़े भी रखते हैं, है ना, सजावट के लिए, ऑर्नामेंटल पर्पज के लिए हम क्या रखते हैं भैया, हम पर, प्लांट्स रखते हैं, वो हमारे टेरिडोफाइट्स होते हैं, मोस्ट, मोस्टली टेरिडोफाइट्स होते हैं। तो टेरिडोफाइट्स और ब्रायोफाइट्स में हमने लास्ट टाइम ब्रायोफाइट्स के बारे में पढ़ा था, इनमें और इनमें बहुत सारी सिमिलैरिटीज हैं। क्या है, बहुत सारी सिमिलैरिटीज हैं, तो हम कंपेयर करते हुए पढ़ेंगे कि ब्रायो में और टेरिडो में डिफरेंस क्या क्या है और सिमिलैरिटीज क्या क्या है। जो हमारे टेरिडोफाइट्स हैं <clears throat> इनके बारे में हम शुरू कर लेते हैं पहले कि टेरिडो, टेरिडोफाइट्स हैं क्या। सबसे पहले तो ये क्या है, क्रिप्टोगैम्स है। क्या है सबसे पहले ये हमारे क्रिप्टोगैम्स हैं। अब हमको ये पता है कि भाई क्रिप्टोग्राम्स हमारे क्या होते हैं, क्या होते हैं भाई, जिनके फ्लावर्स नहीं होते, फ्लावरलेस, फ्लावरलेस प्लांट्स मैं कहूँ नॉन फ्लावरिंग प्लांट, मैं कहूँ फूलहीन या फूल रहित पादप या पौधे जिनके फूल नहीं होते हैं। जैसे कि आप इधर देख रहे हो, ये एक टेरिडोफाइट की पिक्चर है भैया, इसमें है ना फूल नहीं है, पत्तियां ही पत्तियां हैं, नुकीली पत्तियां ही पत्तियां हैं, पर कहीं पे भी फूल नहीं है। अब दूसरी बात भाई, टेरिडोफाइट्स के बारे में ब्रायोफाइट्स को बोला था कि एम्फीबिया बोला था, क्या बोला था हमने, ब्रायोफाइट्स को हमने बोला था, ब्रायोफाइट्स को हमने बोला था एम्फीबियन बोला था, ठीक है, क्या बोला था, एम्फीबियन बोला था कि एम्फीबियन ऑफ प्लांट किंगडम, ठीक है, क्योंकि भाई पानी क्या, क्या चाहिए उनको, उनके हम पूरे सर्वाइवल के लिए, ठीक है, पूरी एग्जिस्टेंस के लिए उनको क्या चाहिए था, पानी चाहिए था। पर जो टेरिडो है ना, इनको भी एक खास नाम दिया गया है प्लांट किंगडम के लिए, कि इनको क्या बोला गया है कि भाई एम्फीबियन ऑफ प्लांट किंगडम। अब इनको भी कुछ बोला गया है, इन टेरिडोफाइट्स को भी कुछ बोला गया है, तो भैया इनको बोला है रेप्टाइल्स। क्या बोला है, रेप्टाइल्स ऑफ प्लांट किंगडम। क्या बोला है, रेप्टाइल्स ऑफ प्लांट किंगडम।
अब ये रेप्टाइल्स क्यों बोला गया है भाई, इसके पीछे भी तो कुछ रीजन होगा। इसके पीछे का रीजन ये है, कारण ये है, हम सबको पता है कि हमारी धरती का इवोल्यूशन कैसे हुआ, विकास कैसे हुआ भाई, है ना। पहले पानी पानी था, पहले एक्वेटिक लाइफ आई, एक्वेटिक लाइफ आने के बाद क्या हुआ हमारा, एक्वेटिक लाइफ आने के बाद हमारी टेरेस्ट्रियल लाइफ शुरू हुई, स्थलचर वाली जिंदगी हमारी शुरू हुई। तो भाई सबसे पहले मैंने कहा था कि ब्रायोफाइट्स जो होते हैं वो पानी में एक्वेटिक थे प्लांट्स, पर टेरिडो जो है वो टेरेस्ट्रियल ट्रू प्लांट्स है। कैसे हैं? टेरेस्ट्रियल ट्रू प्लांट्स हैं। ठीक है भैया। अभी टेरेस्ट्रियल ट्रू प्लांट्स कैसे हैं ये मैं आपको बताती हूँ। जैसे रेप्टाइल्स थे, रेप्टाइल्स से पहले हमारा कैसा था, पानी पानी था धरती पे, पानी पानी था, तो भाई उसके अंदर क्या थी, मछलियाँ, मेंढक, ये सब थे। ठीक है, मान लो कि मछली है भाई यहाँ पे, ये मछलियाँ थी, ये सिर्फ पानी में रहती थी। उसके बाद हमारे क्या आए, मेंढक आए। क्या आए भाई, मेंढक आए। अब मेंढक कैसे थे, वो एम्फीबियन थे, यानी कि उनको क्या प्रजनन के लिए तो पानी चाहिए था, और वैसे वो जमीन पर भी उग सकते उग सकते थे नहीं सॉरी जमीन पर भी रह सकते थे। ठीक है, अगर मैं बात करूं वहीं पे आगे और बढ़ने की, देखो ये तो क्या हो गया, मेंढक पानी का भी और जमीन का भी, पर प्रजनन पानी में। वहीं पे जो हमारी मछली थी भैया, मछली तो पानी की थी, सब कुछ पानी में। उसके बाद हमारे रेप्टाइल्स आए, जैसे कि स्नेक, जैसे हमारा स्नेक सांप है ना, हमारी अब मैं बोलूँ छिपकली, लिजार्ड जिसको हम बोलते हैं, देखा तो होगा भाई सबने दीवारों पे चिपके हुए, आजकल तो जमीन पे भी चलने लग गई है, पता नहीं कहाँ से आती हैं। ठीक है, तो लिजार्ड हमने देखी है, छिपकली हमने देखी है, ये रेप्टाइल्स थे। अब ये जो है ना, ये पूरी तरह से कैसे थे, स्थलचर थे, मैं कहूँ टेरेस्ट्रियल थे। इनको पानी की कोई आवश्यकता नहीं थी, ना तो जिंदा रहने के लिए और ना ही प्रजनन के लिए। ठीक है, अब इसी तरह से हमारे टेरिडोफाइट्स थे। अब टेरिडोफाइट्स को हमने रेप्टाइल्स क्यों बोला ये मैं बताती हूँ, क्योंकि रेप्टाइल्स में क्या होता था कि भाई वो क्या थे, जमीन पर रह सकते थे। ठीक है, अब प्रजनन के लिए तो इनको भी चाहिए, बोलोगे इनके अंदर प्रजनन के लिए तो तब इनको भी पानी की जरूरत है। देखो प्रजनन के लिए ब्रायो को भी जरूरत है और टेरिडो को भी जरूरत है। तो ब्रायो को ही हमने क्यों एम्फीबियन बोला और इनको क्यों रेप्टाइल्स बोला, उनको उभयचर क्यों बोला भाई, इनको क्यों नहीं बोला, जरूरत तो इनको भी है। तो देखो उनको क्या था ना, उनको पानी में ही रहना पड़ेगा, वो उग ही नहीं सकते ऐसी जगह पर जहाँ पे पानी की कमी हो। उनके अंदर क्या नहीं है, वस्कुलर सिस्टम नहीं है। मैंने कहा था जाइलम और फ्लोएम नहीं है। जाइलम जिसको हम हिंदी में कहते हैं दारू, देखो पीने वाली दारू नहीं, कहीं ड्रिंक वो वाली समझने लग जाओ, वो वाली नहीं, ठीक है, दूसरे वाली हमारी तो <clears throat> टेरिडोफाइट्स हमारे जो थे इनके अंदर हमारे क्या थे भाई, इनके अंदर हमारे वस्कुलर सिस्टम हमारे पूरे अच्छे से वेल डेवलप्ड थे, ठीक है। यानी कि अगर ये पानी से दूर हो, यानी कि एक नदी के अंदर ना हो के नदी से थोड़ा दूर भी हो तो भी ये सरवाइव कर सकते थे, ठीक है भैया। इसीलिए इनको क्या बोला हमने, इनको बोला हमने रेप्टाइल्स। यानी कि पहले तो हैबिटेट की बात कर लेते हैं ये चीज़ समझने से पहले कि ब्रायो के जैसे ही होती है, डैम्प शेडी और कूल एरिया में। मैं कहूँ जहाँ पे छाया होती है, क्या होती है, जहाँ पे छाया होती है, गीले होती है, जहाँ पे गीलन होती है, ठीक है, नमी होती है, नमी वाली जगह पर। साथ में ऐसी नहीं कि बस पानी ही पानी, रेतीली जगह भी चाहिए उनको। कैसी चाहिए, रेतीली जगह भी इनको चाहिए साथ में। इनका हैबिटेट बस यहीं पे थोड़ा डिफरेंट है किससे, ब्रायोफाइट से, कि ब्रायोफाइट सिर्फ पानी में एक्वेटिक या मॉइस्ट एरिया में होते हैं, बट वो रेतीली मिट्टी में नहीं होते। मैं कहूँ सैंडी सॉइल में नहीं होते। किन में नहीं होते भैया, सैंडी सॉइल में, ठीक है। बट ब्रायोफाइट टेरिडोफाइट्स को सैंडी सॉइल की क्या होती है भैया, जरूरत होती है, ठीक है। अब कहते पानी में तो ये भी है, नमी में ये भी है, तो ये क्यों? तो मैंने बताया था वस्कुलर सिस्टम के बारे में। किसके बारे में बताया था भैया मैंने, वस्कुलर सिस्टम के बारे में बताया था, प्रवाह उत, प्रवाह उत्तक के बारे में बताया था, संचालिका उत्तक के बारे में बताया था। तो वो क्या था, देखो हमने कहा था दो तरह के होते हैं हमारे, किस कितने होते हैं, दो तरह के होते हैं। एक तो हमारा होता है जाइलम, एक हमारा होता है फ्लोएम। हम सबको पता है जाइलम जो है वो कैसा होता है, वाटर के लिए होता है। किसके लिए होता है हमारा, वाटर के लिए होता है। फ्लोएम हमारा मिनरल्स और न्यूट्रिशंस इन सब के लिए होता है, ठीक है, ये फूड के लिए होगा, ठीक है भैया। तो अब जो है ना ब्रायोफाइट्स में, ब्रायोफाइट्स में ये नहीं होता है। सीमा लोमार लोमरोर, हाय हेलो हेलो। तो हमारे ब्रायोफाइट्स जो थे उनके अंदर ये वस्कुलर सिस्टम नहीं था भैया, ये नहीं था। बट टेरिडो में हमारा क्या है, ये वस्कुलर सिस्टम जो है ये प्रेजेंट होगा, यानी कि जड़ें होंगी, जड़ें जो है अवशोषण करेंगी पानी का, ऊपर स्टेम तने से लेकर पत्तियों तक पहुंचाएंगी भैया। पर हमने ब्रायोफाइट्स में ऐसा कुछ भी नहीं पढ़ा था, उनमें तो इवन हमारी बॉडी तक जो है डिफ्रेंशिएटेड नहीं थी, अलग अलग हिस्सों में नहीं थी, ठीक है भैया। तो हमने इनको रेप्टाइल्स क्यों बोला, क्योंकि वो क्या थे, रेप्टाइल्स जो थे टेरेस्ट्रियल, टेरेस्ट्रियल यानी स्थलचर वाले पहले जानवर थे जो उसके ऊपर सरवाइव कर पा रहे थे, इसलिए उनको रेप्टाइल्स बोला था हमने। ठीक वैसे ही ये क्या थे, ये भी जमीन पर उगने वाले सबसे पहले पौधे थे जिनके अंदर क्या था, वस्कुलर सिस्टम था। मैं कहूँ जाइलम फ्लोएम थे, मैं कहूँ प्रवाह उत्तक थे, या फिर संवाह उत्तक थे, ठीक है भैया। तो इसलिए हमने इनको क्या बोला कि इनके अंदर ट्रू, ट्रू प्लांट्स जिसको हम कहते हैं, ट्रू प्लांट्स जो थे सबसे पहले ट्रू प्लांट्स, मैं कहूँ सच्चे पौधे नहीं बोलूंगी, वो वाले सच्चे पौधे नहीं, ट्रू सुविकसित वाले, ट्रू सुविकसित जो पौधे होते हैं, सुविकसित जो पादप होते हैं जमीन पर उगने वाले, सबसे पहले वाले कौन से थे भाई हमारे टेरिडोफाइट्स थे। अगर आपके एग्जाम में सबसे क्वेश्चन आ जाए, ये मान लो कि आपसे ये पूछा जाए कि स्थलचर पर या कहूँ स्थल पे या जमीन पर या कहूँ मैं धरती पर, मिट्टी में, कहीं भी कुछ भी स्थल की बात होनी चाहिए, टेरेस्ट्रियल एरिया की बात होनी चाहिए, वहां पे सबसे पहले उगने वाले, सबसे पहले उगने वाले कौन से पादप थे? अगर वहां पे ऑप्शन आ जाए ब्रायोफाइट्स का, ब्रायो, टेरिडो या दोनों या इनमें से कोई भी नहीं भैया, तो आप वहां पे ब्रायो नहीं करके आओगे ये सोच के कि भाई वो भी तो उगते हैं जमीन पे, नहीं, वो एक्वेटिक होते हैं, उनके अंदर वस्कुलर सिस्टम नहीं होता। देखो ट्रू प्लांट वही है, सुविकसित पौधा वही है जिसके अंदर क्या हो, प्रवाह संचालिका हो या मैं कहूँ प्रवाह उत्तक हो, पर इसके अंदर तो नहीं होता भैया, वो हमारा टेरिडो के अंदर होता है। तो हम क्या कहते हैं, टेरिडो करके आएंगे, ठीक है। कंफ्यूज नहीं होना इस बात पे कि टेरिडोफाइट्स जो हमारे होते हैं वो हमारे सुविकसित पादप होते हैं जो सबसे पहले जमीन पर उगे थे। ये इतने ही पुराने हैं जितने कि हमारे डायनासोर, विलुप्त हो चुके हैं डायनासोर हमारे, पर ये अभी थोड़े बाकी हैं, ठीक है। उसके बाद अगर मैं प्लांट बॉडी की बात करूं, इनकी काय की बात करूं कि किस तरह का इनका शरीर है, है ना, इनकी पादप काय कैसी है, तो ब्रायोफाइट्स में हमारे, मैंने कहा था थैलस लाइक, कैसा था भाई, थैलस था। कंपेयर करके चलेंगे साथ में, नहीं तो कंफ्यूजन हो जाता है, ये थोड़ा सिमिलर सा ही है, ठीक है। टेरिडो और ब्रायो थैलस लाइक तो चपटे चपटे से देते हैं, पर ये ऐसे नहीं होते हैं। अगर मैं टेरिडोफाइट की बात कर रही हूँ तो इनकी जो मुख्य काया है, इनकी मुख्य प्लांट बॉडी जो है वो कैसी होती है, तीन हिस्सों में बटी हुई होती है। सबसे पहले हमारी देख पा रहे हो उधर पत्तियां होती हैं भाई, इधर पत्तियां हैं, ठीक है, हमारी स्टेम भी है ये, ठीक है। उसके बाद हमारी रूट्स भी हैं भैया, क्या है हमारी रूट्स भी है। तो यानी मैं ये कह सकती हूँ कि टेरिडोफाइट्स जो है वो ऐसे पादप है जिनका शरीर, जो इनकी काय तीन हिस्सों में बटी हुई होती है, या मैं कहूँ डिफ्रेंशिएटेड होती है। वो क्या क्या है, हमारी लीव्स, जहाँ से क्या होते हैं, फोटोसिंथेसिस होता है। सेकंड हमारा स्टेम, तना, जहाँ से हम क्या करते हैं, ट्रांसपोर्टेशन का काम करते हैं भाई, पानी को लेके आना, खाने को लेके आना, लेके जाना, ये सब चीजें है ना, और सपोर्ट भी साथ में। उसके बाद हमारा रूट्स जो अवशोषण का काम करती है, ठीक है।
<clears throat> उसके बाद इनकी जो लीफ होती है, इनकी लीफ के, इन लीफ के जैसे ही इनके स्पोरोफिल्स होते हैं। अब कहोगे स्पोरोफिल्स क्या चीज़ आ गई भैया, स्पोरोफिल्स क्या, ये एकदम से ये क्या नाम आया स्पोरोफिल्स, ये तो बिल्कुल ही अलग था कि तो हमने कभी पढ़ा ही नहीं लीफ में, इसमें अलग ही चीज़ आई है ये। तो देखो इस लीफ में क्या होते हैं, इनका जो प्रजनन होता है, इनका जो रिप्रोडक्शन होता है वो स्पोर्स के थ्रू होता है। किसके थ्रू होता है? स्पोर्स के थ्रू होता है, ठीक है, बीजाणुओं के थ्रू होता है, बीजाणुओं के द्वारा होता है। तो जब बीजाणुओं के द्वारा तब इनका क्या होता है, प्रजनन होता है, तो वो बीजाणु आते कहाँ हैं, वो बीजाणु आते क्या है, तो भैया पत्तियों पे लगते हैं इनके, इन पे पत्ती नुमा जो है संरचना होती है, ठीक है, स्ट्रक्चर होता है, उधर वो लगते हैं, जिनको हम कहते हैं स्पोरोफिल कहते हैं भैया। क्या कहते हैं? स्पोरोफिल कहते हैं। और वो होते हैं दो तरह के, कितने तो दो तरह के भाई, एक तो होते हैं स्मॉल जिसको हम कहते हैं माइक्रोस्पोरोफिल, एक होते हैं बड़े जिसको हम कहते हैं माइक्रोस्पोरो मैक्रोस्पोरोफिल। यानी कि अगर मैं कहूँ छोटे जिनको हम कहते हैं लघुपर्ण, क्या कहते हैं भैया? लघुपर्ण। और जिसको अगर मैं कहूँ बड़े, मैं कहूँगी बृहत्पर्ण। क्या कहेंगे? बृहत्पर्ण। तो ये याद कर लो किसमें है माइक्रोफिल जो है, मैं कहूँ लघुपर्ण किसमें होते हैं, वो हमारे स्लेजिनेला में होते हैं। किसमें होते हैं? स्लेजिनेला में होते हैं भैया। वहीं पे अगर मैं मैक्रो की बात करूँ, लार्ज की बात करूँ, बृहत्पर्ण की बात करूँ, तो वो हमारे फर्न में होते हैं भैया। किसमें होते हैं? वो हमारे फर्न में होते हैं। उसके बाद ये हम स्पोर्ट्स की तो मैंने बताई भाई, ठीक है। अब फेजेस की बात करेंगे कि किस किस तरह के इनके फेजेस है, किन कैसी इनकी बॉडी है। तो सबसे पहले तो इनकी बॉडी जो मैंने आपको ब्रायो में दो चीज़ बताई थी, एक तो गैमेटोफाइट के बारे में बताई थी, गैमेटोफिटिक बताई थी, एक मैंने स्पोरोफिटिक बताई थी। तो इनमें से मैंने बताई थी ब्रायोफाइट में क्या थी, ब्रायोफाइट में गैमेटोफिटिक बॉडी कैसी थी, प्रभावी थी, ये हमको याद करना था, ये इंपॉर्टेंट था भैया। वहीं पे अगर मैं बात करूं टेरिडोफाइट्स की, तो टेरिडोफाइट्स में जो हमारी प्रभावी अवस्था है वो हमारी स्पोरोफाइट की होती है। तो ये चीज पढ़ने से पहले ये जरूर पढ़ लेना कि स्पोरोफिटिक बॉडी हमारी जो है कैसी होती है, प्रभावी होती है, हमारी मैं कहूँ डोमिनेंट होती है। क्या होती है हमारी? डोमिनेंट होती है, प्रभावी अवस्था। अब हम सबको पता है कि भाई अगर हम स्पोरोफिटिक की बात कर रहे हैं और गैमेटोफिटिक की बात कर रहे हैं तो ये हैप्लोइड होती है, ये डिप्लोइड होती है, है ना, गुणित और द्विगुणित, इस चीज का तो हम सबको पता है। तो भाई हम फेजेस की बात कर रहे थे, तो ये बनता कैसे, इनका लाइफ साइकिल कैसे है, वो पहले ये पता होने के बाद हम आगे फर्दर आगे चलेंगे।
तो सबसे पहले तो ये कि मैंने बताया कि इनकी मेन प्लांट बॉडी जो हमको दिखाई पड़ती है वो कैसी होती है, हमारी स्पोरोफिटिक होती है। मैं कहूँगी कैसी होती है भैया, स्पोरोफिटिक कैसी होती है, इनकी मेन प्लांट बॉडी होती है जो हमको दिखाई देती है, जो हम देख पाते हैं अपनी आंखों से, ठीक है। उसके बाद जो स्पोरोफाइट्स होते हैं, मैंने स्पोरोफाइट्स में बताया था आपको, अभी भी स्पोरोफिल्स के बारे में बताया था। किसके बारे में बताया था, स्पोरोफिल्स के बारे में बताया था, जिसमें क्या बताए थे, दो टाइप बताए थे कि लीफ लाइक स्ट्रक्चर होता है, पत्ते के जैसा क्या होता है, संरचना होती है, जिसको हम क्या कहते हैं, क्या कहते हैं भाई, प्रण कहते हैं, ठीक है। अब वो दो तरह के होते हैं हमारे, लघु पर्ण और हमारे बृहत पर्ण। अब इन्हीं के बारे में हमको पढ़ना है। अब ये क्या था, ये हम अब पढ़ेंगे भैया। ये जो मैंने बताया था स्पोर्स होते हैं ना, क्या होते हैं स्पोर, जैसे कि आप इधर देख पा रहे हो ये स्पोर्स हैं, ये इसके अंदर स्पोर्स हैं, ये क्या बने हुए हैं गोले गोले, ये कोई रुद्राक्ष नहीं लटके हुए हैं ऐसे, ठीक है, ये कोई रुद्राक्ष नहीं लटके हुए हैं आपको कहीं, अगर आपको दिख रहा है रुद्राक्ष है ये, ठीक है, या फिर कोई खाने की चीज भी नहीं है ये, ठीक है, बीज बंटी भी नहीं है भैया ये। ये क्या है, ये हमारे स्पोर की क्या है, स्पोर्स की फैक्ट्री कह लो इनको, एक तरह से क्या कह लो, स्पोर्स की फैक्ट्रीज को हम कहते हैं स्पोरेंजिया। क्या कहते हैं भैया हम इनको, स्पोरेंजिया कहते हैं, जिनके अंदर क्या होते हैं, स्पोर्स होते हैं, जिससे उनका प्रजनन होता है, रिप्रोडक्शन होता है, ठीक है। उसके बाद अब जो ये स्पोरेंजिया है ये बाहर कुछ इस तरह से स्पोरोफिल्स पे लगे हुए, तो जो पत्ती होती है ना, मान लो ये पत्ती थी, ये भी मैंने कहा पत्ता था, ये था, ये तो है हमारा स्पोरोफिल। अब इसके ऊपर लगे हुए हैं स्पोरेंजिया, ठीक है, जैसा आप इधर देख पा रहे हो ये स्पोरेंजिया है, ये स्पोरोफिल है, ग्रीन ग्रीन पत्ती, ठीक है। अब इन स्पोरेंजिया के अंदर क्या है, स्पोर्स है। क्या है इनके अंदर, स्पोर्स है, या मैं कहूँ सीधे शब्दों में कि जो स्पोरोफाइट्स हैं उनके ऊपर क्या होते हैं भाई, स्पोरेंजिया होते हैं, ठीक है। अब जो स्पोरेंजिया है वो किस पे होते हैं, स्पोरोफिल्स पे होते हैं। स्पोरोफिल्स क्या है, लीफ लाइक स्ट्रक्चर है, कैसी संरचना है, बीजाणु पर्ण होते हैं, उनको क्या कहते हैं भाई हम, स्पोरोफिल्स को क्या कहते हैं, बीजाणु पर्ण कहते हैं। जो बीजाणु पर्ण है वो क्या होते हैं, पत्तीनुमा संरचना होती है जिसके ऊपर स्पोरेंजिया होती है, मैं कहूँ बीजाणु धानी होती है, ठीक है। <clears throat> वहीं पे अगर मैं कहूँ कि ये स्पोरोफिल्स हैं, ये हमेशा इस तरह के नहीं होते कि भाई स्पोरेंजिया में लग गए, पत्ती पे स्पोरेंजिया हो गए, है ना, बीजाणुधानी ऊपर लग गई, हमेशा ऐसे नहीं होते हैं, ठीक है। कुछ स्ट्रक्चर्स ऐसे होते हैं, कुछ में क्या होता है, कोन होते हैं, शंकु होते हैं, ठीक है। वो शंकु में क्या होता है, कुछ इस तरह से वो हमको दिखाई पड़ते हैं, जैसे कि आप इधर देख पा रहे हो, ये क्या है, ये शंकु है, मैं कहूँ क्या है भैया, ये कोन है। अब इसमें क्या होता है, इसमें जो हमारे स्पोरोफिल होते हैं ना, वो स्पोरोफिल एक कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर में होते हैं, मैं कहूँ कि ऐसे बिल्कुल चिपके चिपके से बिल्कुल पास पास होते हैं। अब उसके अंदर क्या होता है भैया, इनके अंदर हमारे स्पोर्स होते हैं। अब अब इनके अंदर हमारे स्पोर्स हैं। अगर आप इधर देखो, इधर देखो तो ये देख पा रहे हो, इसमें कुछ ऐसी संरचना होती है, ये कुछ ऐसे होते हैं, शंकु होता है बिल्कुल चपटा चपटा सा, ये मैं बस एक लार्ज एरिया पे दिखा रही हूँ। तो इनके नीचे होते हैं भैया वो, इनके नीचे इधर स्पोर्स होते हैं, इधर नीचे, ठीक है, इनके नीचे इधर इधर लगे होते हैं स्पोर्स, स्पोरेंजिया सॉरी। ये कोन ऐसा बना हुआ होता है, बट स्पोर्स जो है वो नीचे लगे होते हैं, इधर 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 लगे होते हैं, इनके नीचे इधर। यहाँ स्पोरेंजिया होती है, उन स्पोरेंजिया में क्या होता है भाई, उन स्पोरेंजिया में हमारे सब स्पोर्स होते हैं, मैं कहूँ बीजाणु होते हैं। बीजाणुधानी में क्या होंगे, हमारे बीजाणु ही होंगे। यानी कि दो ही कंडीशन होती है इनकी स्पोर फॉर्मेशन की। एक तो हमारे बीजाणुपरण होते हैं भैया, क्या होते हैं हमारे बीजाणुपरण होते हैं, जिसमें क्या होते हैं, जिसमें स्पोरेंजिया होते हैं जो पत्ती लाइक स्ट्रक्चर पे होते हैं, ठीक है। एक हमारे, मैंने बोला कि एक शंकु पे होते हैं, कोन लाइक स्ट्रक्चर पे होते हैं, जिसको हम स्ट्रोबिलस भी कहते हैं। और क्या कहते हैं भैया, स्ट्रोबिलस भी कहते हैं। उसके बाद अगर मैं बात करूं, जो स्पोरेंजिया है हमारे, जो स्पोरेंजिया है, मैंने कहा वो क्या बनाते हैं, स्पोर्स बनाते हैं। क्या बनाते हैं भैया, स्पोर्स बनाते हैं। अब देखो बॉडी इनकी कैसी है, स्पोरोफिटिक है, यानी कि कैसी होएगी, डायप्लोइड होएगी, द्विगुणित होगी। पर स्पोर जो है, स्पोर तब बनते हैं, वो किससे बनते हैं, मियोसिस की प्रक्रिया से बनते हैं, मैं कहूँ न्यूनीकरण विभाजन से बनते हैं। तो न्यूनीकरण होगा तो ये डिप्लॉइड है तो कैसे बन जाएंगे, ये हैप्लॉइड हो जाएंगे भैया, ये अगुणित हो जाएंगे, ठीक है। अगर मैं बात करूं कि आगे ये जर्मिनेट करेंगे, तो मैंने कहा था गैमेटोफिटिक फेज भी इसमें होता है, तो गैमेटोफिटिक फेज आता है अब, तब स्पोर है तब जर्मिनेट करेगा, तो वो जर्मिनेट किस में करेगा भैया, वो जर्मिनेट करेगा हमारा किसमें, गैमेटोफिटिक बॉडी में। किसमें करेगा हमारा, गैमेटोफिटिक बॉडी में, गैमेटोफिटिक बॉडी में। गैमेटोफिटिक बॉडी में ये जर्मिनेट करेगा तो कुछ हम उसको क्या बोलेंगे, उसको बोलेंगे प्रोथैलस। क्या बोलेंगे भैया, हम उसको प्रोथैलस बोलेंगे, हिंदी में भी प्रोथैलस ही बोलते हैं, प्रोथैलस बोलेंगे हम उसको। और ये जो प्रोथैलस हमारा है वो कुछ ऐसा होता है, हार्ट लाइक स्ट्रक्चर होता है। कैसा होता है हमारा, हार्ट लाइक स्ट्रक्चर होता है, जैसे कि आप इधर देख पा रहे हो, ये छोटी सी पत्ती, चपटी सी पत्ती, ये हमारा क्या है भैया, ये हमारा प्रोथैलस है। यानी कि एक हमारा स्पोर था, क्या था हमारा, स्पोर था, बीजाणु था, वो बीजाणु क्या हुआ भाई, जर्मिनेट किया उसने, जर्मिनेट किया और जर्मिनेशन से उसने क्या किया, अंकुरण के बाद वो क्या बन गया भाई, वो बन गया हमारा प्रोथैलस बन गया। क्या बन गया भैया हमारा, प्रोथैलस बन गया। अब ये प्रोथैलस जो है ये बहुत ही छोटा होता है, और सबसे कमाल की बात यह है छोटा भले ही बट ये मल्टी सेलुलर होता है। कैसा होता है, मल्टी सेलुलर, मैं कहूँ बहुकोशिकीय, कैसा कहूँ इसको, बहुकोशिकीय होता है।
सिंगल सेल्ड नहीं होता है, और ये बहुत थोड़े टाइम के लिए, बहुत ही थोड़े टाइम के लिए और कुछ टाइम के लिए ही <clears throat> जीवित होता है भैया। उसके बाद ये स्पोरोफिट, स्पोरोफिटिक बॉडी में इसका टर्न आउट हो जाता है, ठीक है। यानी कि अगर मैं कहूँ तो ये कैसा होता है, बहुत ही इसका जो लाइफ साइकिल है, मैं कहूँ <coughs> जीवन काल जो इसका है वो कैसा होता है, छोटा होता है। कैसा होता है भैया, छोटा होता है, ठीक है, हाँ ठीक है। अभी जो स्पोरोफिटिक हमारी बॉडी है जिसको हमने कहा प्रोथैलस, ये कैसी होती है, हमने ब्रायो में पढ़ा था कि उसमें भी एक बॉडी बनती है भैया, प्रोटीनीमा स्टेजेस होती हैं, है ना, बट उसमें क्या है, वो डिपेंडेंट होती है, स्पोरोफिटिक बॉडी बनती है और वो क्या होती है, डिपेंडेंट होती है गैमेटोफिटिक पर। पर यहाँ पे ऐसा नहीं है, यहाँ पे जो इनका प्रोथैलस बनता है, जो ये गैमेटोफिटिक बॉडी है, ये जो है स्पोरोफिटिक के ऊपर डिपेंडेंट नहीं होती है। ये कैसी होती है, फ्री लिविंग होती है, स्वतंत्र होती है, है ना, अपने आप के ही ऊपर डिपेंडेंट होती है, फोटोसिंथेटिक भी होती है। सबसे इंपॉर्टेंट बात जो याद करने लायक इसमें ये है कि प्रोथैलस है, ये फोटोसिंथेटिक भी होता है। कैसा होता है भैया, प्रोटोसिंथेटिक भी होता है, फोटोसिंथेटिक, ठीक है भैया। आगे चलते हैं। उसके बाद अगर मैं कहूं कि जो टेरिडोफाइट्स हैं, टेरिडोफाइट्स की <clears throat> जो स्पोर्स होते हैं, जिससे हमारे क्या बना, प्रोथैलस बना, वो एक तरह का नहीं होता। कुछ स्पीशीज हैं, कुछ टाइप्स हैं जिनमें कैसे होते हैं, एक तरह के स्पोर होते हैं, पर और भी होते हैं जिनमें डबल होते हैं, मतलब कि दो टाइप के स्पोर्स होते हैं। मैं कहूँ एक छोटे स्पोर, एक बड़े स्पोर। मैं कहूँगी उनको एक को होमोस्पोरस, जो कैसे होंगे, एक तरह के स्पोर बनाते होंगे जिनमें एक टाइप के, एक प्रकार के स्पोर बनते हैं, वो कैसे होते हैं, होमोस्पोरस है, या मैं कहूँ समबीजाणुक है, ठीक है भैया। यानी कि एक तरह के स्पोर ही वो क्या करते हैं, हमारे बनाते हैं, उत्पन्न करते हैं, प्रोड्यूस करते हैं। वहीं पे वो, वो <clears throat> टेरिडोफाइट्स, वो टाइप, वो स्पीशीज, वो कैसे करते हैं, दो तरह के स्पोर्स, या मैं कहूँ दो प्रकार के बीजाणुओं का निर्माण करते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं, हेटेरोस्पोरस बोलते हैं। क्या बोलते हैं, हेटेरोस्पोरस बोलते हैं, जिसको हम हिंदी में कहते हैं विषम बीजाणु। क्या बोलते हैं भैया, हम विषम बीजाणु बोलते हैं। अगर मैं एग्जाम्पल की बात करूं विषम बीजाणु में, तो हमने आ, <clears throat> साल्विया तो बहुत सारा सुना होगा, साल्विया और स्लैजिनेला, ये तो हम बहुत बार सुनते हैं, ये जेनरा, ठीक है, साल्विनिया या फिर हम स्लैजिनेला सुनते हैं, ये इनके इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है जो कैसे होते हैं, हेटेरोस्पोरस होते हैं, या मैं कहूँ विषम बीजाणु होते हैं, जिनमें क्या होता है, दो तरह के क्या होते हैं, स्पोर्स रिलीज होते हैं, या दो तरह के जो बीजा बीजाणु है वो उनका निर्माण होता है, ठीक है।
उसके बाद कि छोटा कौन सा होगा भाई और बड़ा कौन सा होगा, ठीक है। जो मेगास्पोर होगा यानी कि जो बड़े वाला होगा, बृहत बीजाणु होगा, वो मादा होगी। देखो प्लांट्स में ना एक चीज बहुत खास है, बहुत ही खास है, आप कभी भी देख लेना, मैक्रो की बात जहां आएगी, बृहत की बात जहां आएगी, वो हमेशा मादा के लिए आएगी। किसके लिए आएगी? मादा के लिए आएगी। मैक्रो की बात करूं मैं, या मैं कहूं बृहत, ये हमेशा किसके लिए होता है? फीमेल के लिए होता है भैया। किसके लिए होता है? फीमेल के लिए होता है, मादा के लिए होता है। कहीं भी देख लेना, ब्रायोफाइट्स में देख लो, टेरिडो में देख लो, एल्गी में देख लो, फंजाई में देख लो, कहीं भी देख लो। अगर हम मैक्रो बड़ी का बात कर रहे हैं कि वहां पे प्रभावी चीज कौन सी है, बड़ी कौन सी है, तो मोस्टली, मोस्टली मैं हर एक की बात नहीं कर रही, मोस्टली की बात कर रही हूँ, ठीक है। जो नॉर्मली होता है हमारा, ज्यादातर जिसको हम बोलते हैं, वो उसमें किस लिए होते हैं? मैक्रो मॉलिक्यूल्स, या मैं कहूँ मैक्रो किसके लिए होता है? फीमेल के लिए होता है। और मेल के लिए होता है माइक्रो, या मैं कहूँ लघु, माइक्रो या फिर लघु, ये हमारा किसके लिए होता है भैया? मेल के लिए होता है। नेचर हमारी बहुत तगड़े वाली फेमिनिस्ट है, बता रही हूं मैं बेटा, हम बिहार में नहीं है ना इसलिए, ठीक है भैया। तो मैंने आपको अभी अभी ये बताया है कि मेल के लिए माइक्रो और फीमेल के लिए मैक्रो है, तो यही इसमें भी सीक्वेंस होगा। अगर मैं कहूँ मेगास्पोर या माइक्रोस्पोर, मेगास्पोर यानी कि बृहद बीजाणु और माइक्रो यानी लघु बीजाणु, तो किसके लिए होगा? मेगा फीमेल के लिए होगा, और जो हमारे माइक्रो है, लघु है, वो किसके लिए होगा? वो मेल के लिए होगा, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूं कि इनकी गैमेटोफिटिक कंडीशन की, कि भाई जो इनका गैमेटोफिटिक है, जो हमने बोला प्रोथैलस है, उसको भी एक जगह चाहिए। मैंने कहा फ्री लिविंग है, इंडिपेंडेंट है, यानी स्वतंत्र है, तो वो रहेगा कैसी जगह पर? उगेगा तो खुद अकेला ही, स्पोरोफिटिक बॉडी पे नहीं होगा ब्रायोफाइट के जैसे। हमने ब्रायो में पढ़ा था, हमने ब्रायो में पढ़ा था कि स्पोरोफिटिक बॉडी है जो कि डोमिनेंट नहीं होती है, वो सिर्फ टेरिडो में होती है। जो स्पोरोफिटिक बॉडी हमारी थी, स्पोरोफिटिक बॉडी किसके ऊपर डिपेंडेंट थी? गैमेटोफिटिक बॉडी के ऊपर डिपेंडेंट थी। मैं कहूँ स्पोरोफिटिक अवस्था जो थी, स्पोरोफिटिक अवस्था जो थी वो किसके ऊपर निर्भर थी? गैमेटोफिटिक के ऊपर निर्भर थी, जिसमें ब्रायो में हमारी गैमेटोफिटिक क्या थी? हमारी प्रभावी अवस्था थी, इसलिए जो स्पोरो थी वो इसके ऊपर डिपेंडेंट थी भैया। <coughs> परंतु किंतु भाई हमारे टेरिडोफाइट्स में ऐसा नहीं होता है। इसमें मैंने कहा स्पोरोफिटिक हमारी प्रभावी है, तो गैमेटोफिटिक छोटी लाइफ होगी इनकी, तो गैमेटोफिटिक जो है वो स्पोरोफिटिक के ऊपर डिपेंडेंट नहीं होती है, वो अपने आप ही अपना सब कुछ करती है, अपना खाना बनाना जो भी करना है सब कुछ, वो स्पोरोफिटिक के ऊपर नहीं, वो अपने पेरेंट्स के ऊपर डिपेंडेंट बिल्कुल भी नहीं है एक तरह से, ठीक है। तो वो भी कहाँ होगी, तो सीधी सी बात है, तब उनकी स्पोरोफिटिक बॉडी जहाँ उगेगी, जो उनका आवास होगा वही गैमेटोफिटिक के लिए होगा। तो इनके गैमेटोफिटिक में क्या था भैया, वही होगा सेम चीज, यानी कि ठंडे, ठीक है, डैम्प यानी कि गीले, शेडी यानी छायादार में, ठीक है। तो मैंने कहा कि स्वतंत्र रूप से उगेंगी कहाँ पे, वही हैबिटेट पे जहाँ पे हमारी नॉर्मली टेरिडोफाइट्स उगती हैं, ठीक है भैया। अब इनको मैंने कहा फर्टिलाइजेशन के लिए क्या जरूरत है इनको, किन किस चीज़ की जरूरत है भैया, पानी की। शुरू में ही बोला था मैंने कि टेरिडो को भी पानी की क्या जरूरत होती है भाई, प्रजनन के लिए किसकी जरूरत होती है, हमारे पानी की होती है भैया। पर इनको है ना बहुत ही कम लेवल पर, बहुत ही नैरो लेवल पर जरूरत होती है, जिसमें ब्रायो को एक ब्रॉड लेवल पर चाहिए होती है। तो अगर हम गैमेटोफिटिक की बात करें तो गैमेटोफिटिक बॉडी हमारी यहाँ पे देख सकते हो आप, प्रोथैलस जो है कुछ ऐसा होता है, ये देख सकते हो, ये देखो दोनों के दोनों क्या है, दोनों के दोनों हमारे गैमेटोफाइट्स ही हैं, ठीक है भैया। <clears throat> तो गैमेटोफिट्स मैंने कहा था कि उसके अंदर और क्या होता है, उसके अंदर भी मैंने कहा स्वतंत्र रूप से क्या वो है प्रभावी, स्वतंत्र रूप से वो रहती है। तो उसके स्ट्रक्चर में है क्या, अब उसके स्पोर है, उसके जो मेल सेक्स ऑर्गन्स है वो बनेंगे कहाँ, तो हमारे टेरिडोफाइट्स में जो सेक्स ऑर्गन्स हमेशा कब डेवलप होते हैं, वो गैमेटोफिटिक कंडीशन में होते हैं, कभी भी स्पोरोफिटिक में नहीं होते, वो हमेशा गैमेटोफिटिक में होते हैं। और गैमेटोफिटिक में हम इधर देख पा रहे हैं प्रोथैलस में कि आर्चेगोनिया होता है भैया, जो क्या होता है आर्चेगोनिया, मैंने बताया था ब्रायो के अंदर कि आर्चेगोनिया क्या है भैया, वो फीमेल वाला है, फीमेल सेक्स ऑर्गन है, ठीक है, मादा प्रजनन अंग है। वहीं पे एंथ्रीडियम है हमारा, एंथ्रीडियम क्या है, नर प्रजनन तंत्र है, क्या है, नर प्रजनन तंत्र अंग है या तंत्र है, ठीक है। तो मैंने बताया <clears throat> आपको कि गैमेटोफिट्स में क्या होते हैं, मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन्स होते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं, एंथ्रीडिया कहते हैं और हमारा आर्चेगोनियम कहते हैं। तो उसी तरह से मैंने कहा <clears throat> मैंने बोला कि भाई पानी की भी जरूरत होती है इनको, पानी की जरूरत किस चीज़ के लिए, इनके रिप्रोडक्शन के लिए, प्रजनन के लिए। तो इसमें क्या होता है, जो हमारे आर्चेगोनिया है भैया, इस आर्चेगोनिया तक जो हमारा एंथ्रीडिया है, एंथ्रीडिया में जो एंथ्रोजोइड्स हैं वो किसके थ्रू जाएंगे, वो जाएंगे पानी के बहाव के साथ। पानी के बहाव के साथ क्या करेंगे, ये आर्चेगोनिया तक पहुंचेंगे। देखो ये ऊपर है, वैसे भी इसे स्ट्रक्चर में भी देखो, अगर एक तरह के एक पे हो, अगर एक प्लांट में भी रिप्रोडक्शन हो तो नीचे तक तो कोई चीज आ भी सकती है, अब ऊपर तक उड़ के कैसे जाए, है ना, इतने तो ये है नहीं <clears throat> कितने छोटे छोटे तो होते हैं बेचारे, छोटे छोटे पादप।
ठीक है। उसके बाद अगर मैं कहूँ कि तब उस इन <clears throat> एंथ्रोजोइड जो है आर्चेगोनिया तक चला जाएगा। एंथ्रोजोइड जो होगा, अगर मैं कहूँ कि जो नर पुमंग है वो कहाँ तक जाएगा, स्त्रीधानी तक चला जाएगा मैं कहूँ, तो वहां पर जाने के बाद क्या बनाएगा, युग्मनज की फॉर्मेशन होगी, है ना। तब मेल और फीमेल दोनों के गैमेट्स मिलेंगे, ठीक है। एंथ्रोजोइड और आर्चेगोनिया <clears throat> आपस में फ्यूज करेंगे तो किसकी फॉर्मेशन होगी, युग्मनज की फॉर्मेशन होगी, मैं कहूँ जाइगोट की फॉर्मेशन होगी भैया, ठीक है। उसके बाद तब ये युग्मनज हो जाएगा, तब ये युग्मनज बन जाएगा, उस समय पर स्पोरोफिटिक बॉडी बननी शुरू होती है, ठीक है। युग्मनज बनने के बाद, युग्मनज बनने के बाद क्या होती है, हमारी जो पूरी की पूरी टेरिडोफाइट की बॉडी होती है, जो मैंने कहा स्पोरोफिटिक होती है, वो क्या होती है, इसके बाद शुरू होती है, यानी कि इनके फर्टिलाइजेशन के बाद, इनके रिप्रोडक्शन के बाद बनती है, ठीक है। अब रिप्रोडक्शन के बाद इनकी बॉडी बनती है तो वो वेल डिफरेंशिएटेड होती है, जो हमको दिखाई देती है। तो आप यहाँ पे देख पा रहे होगे कि इधर क्या बनती है, देखो ये हमारी स्पोरोफिटिक बॉडी जो है बननी शुरू हो गई है। और इस तरह से जैसे हमारा एंथ्रो एंथ्रोजोइड्स है जो आर्चेगोनिया तक गया और आर्चेगोनिया के अंदर ही उस जाइगोट का या उस युग्मनज का क्या हुआ, निर्माण हुआ, उसमें ही वो बड़ा हुआ भैया, ठीक है। उधर से हमको क्या हो जाता है, हमारे जो सीडेड सीडेड मैं कहूँ बीज वाले पौधे होते हैं, उनके बनने की या मैं कहूँ उनके विकास की शुरुआत यहाँ से हो जाती है, ठीक है। और जो हमारी मैंने बताया स्पोरोफिटिक बॉडी जो होती है वो हमारी डोमिनेंट होती है, ये मैं शुरू में ही बता चुकी हूँ और ये इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है भैया। उसके बाद अगर मैं इनके लाइफ साइकिल के अगर एक बार ओवरऑल ओवरव्यू दूं तो मैं कहूँगी सबसे पहले हमारे क्या थे, स्पोरोफाइट्स थे, जो कैसे थे, टू एन थे, डिप्लॉइड थे। उसके बाद मैंने कहा स्पोर्स होते हैं, स्पोर्स बनते हैं उनकी पत्तियों पे, स्पोरोफिल्स पे, बीजाणुपर्ण पर, ठीक है। वहां पे क्या होती है, मियोसिस होती है, तो वहां पे कैसे हो जाते हैं ये स्पोर, कैसे होंगे इनके, एन होएंगे, तो एन होएंगे तो उसके बाद भाई इनके स्पोर जर्मिनेट भी करेंगे। अब तब जर्मिनेशन होता है तब कोई चीज बढ़ती है, ठीक है, तो वो कैसी होती है, माइटोसिस होती है, यानी कि एन का एन ही रहेगा, हाफ नहीं होएगा, ठीक है, पूर्ण विभाजन होगा। तो किसकी फॉर्मेशन हुई हमारी, गैमेटोफिटिक बॉडी की फॉर्मेशन हुई, जिसको हमने क्या कहा था, प्रोथैलस कहा था भैया। क्या कहा था हमने उसको, प्रोथैलस कहा था।
अब वो प्रोथैलस जो है वो किसमें हुआ हमारा, एक मैच्योर गैमेटोफिटिक बॉडी बनी। कैसी बनी हमारी, एक सुविकसित गैमेटोफिटिक हमारी बॉडी बन गई। अब हमको ये पता है गैमेटोफाइट में क्या थे हमारे, एंथ्रीडियम थे और हमारे आर्चेगोनियम थे। क्या थे भैया, एंथ्रीडियम और आर्चेगोनियम थे। अब उन दोनों का फ्यूजन होगा भैया, उन दोनों से क्या होगा, रिप्रोडक्शन हमारा होएगा। तो उसके बाद क्या होगा, फर्टिलाइजेशन हो गया। फर्टिलाइजेशन से हमारी क्या हो रही थी, मैंने बताया था, फर्टिलाइजेशन के बाद हमारी स्पोरोफिटिक बॉडी बनती है, ठीक है। यहाँ पे अब <clears throat> स्पर्म जो था वो एन था, ठीक है, स्पर्म जो था वो हमारा एन था। मैं कहूँ पुधानी जो होगा, पुसंग जो होगा वो कैसा था, एन था हमारा। वहीं पे आर्चिगोनियम की बात करूं मैं, फीमेल या मादा के अंडे की बात करूं तो वो भी कैसा था, एन था। तो वन प्लस वन कितना होता है, टू होता है ना, तो ठीक वैसे एन और एन टू एन हो जाएगा। यानी कि जो इनका युग्मनज बनेगा, इनका जो जाइगोट बनेगा वो कैसा बनेगा भैया, वो हमारा टू एन बनेगा, मैं कहूँ डिप्लॉइड बनेगा, द्विगुणित बनेगा, ठीक है। अब जो जाइगोट है ये किसमें विकसित हो जाएगा, वो विकसित हो जाएगा भैया गैमेटो सॉरी स्पोरोफाइट में विकसित हो जाएगा। देखो इधर आप देख सकते हो ये स्पोरोफिटिक बॉडी जो है निकलनी शुरू हो गई। अब ये स्पोरोफिटिक बॉडी में माइटोसिस होगी, माइटोसिस होके वो पूरी क्या होगी, एक विकसित सुविकसित टेरिडोफाइट में वापस से आ जाएगा। तो भाई ये इसका लाइफ साइकिल था भैया। ये पता है क्या, ब्रायो और टेरिडो इतना वास्ट नहीं पढ़ते हम प्लांट किंगडम में, ठीक है। ये एक लिमिटेड सा पोर्शन होता है जो हर किसी में आता है, और जो मैं बता रही हूँ ये आप नीट में भी दे लो बेशक से, कोई इशू नहीं है, उधर भी आते हैं। हाँ ये उधर आ चुके हैं, मुझे पता है इस बात का, ठीक है। ये क्वेश्चन ही यही बनते हैं। देखो अब जो क्वेश्चन बनेंगे वही तो आएंगे ना, अब कुछ और तो पूछ नहीं सकते नया, जो है वही है। और इतने ये उगते नहीं है कि बहुत ज़्यादा वास्ट है, पता नहीं कितनी ही वेराइटीज़ है, हर कहीं उगते हैं, तो आपको क्वेश्चंस पता नहीं कितने ही अनंत मिलेंगे इस पे इमरान जी। तो आप इस नीट के लिए भी इनफ है ये, इससे ज़्यादा तो उसमें भी नहीं पूछा जाता, तो lab assistant में तो पूछेंगे कहाँ से, ठीक है। मोर देन इनफ है ये, इनफ नहीं मोर देन इनफ। अगर मैं यूज़ की बात करूं, उपयोग की बात करूं, तो टेरिडोफाइट्स को कहाँ कहाँ यूज़ किया जाता है, इनका उपयोग जो है कहाँ कहाँ होता है। सबसे पहले मैंने बताया था कि ऑर्नामेंटल बॉडी होती है भाई, सजावट के लिए यूज़ होती है। कैसी होती है, सजावट के लिए ये इस्तेमाल होती हैं, ठीक है। हम कई जगह देखते हैं, कई जगह देखते हैं कि जो हमारी <clears throat> जगह जगह पर छोटे छोटे पेड़ पौधे दिखते हैं, उनके अंदर शंकु निकले हुए होते हैं, नुकीली नुकीली पत्तियां होती हैं, वो भाई हमारे क्या होते हैं, हमारे टेरिडोफाइट्स होते हैं, ठीक है। इमरान जी आप पढ़ लीजिए, आ तो ये कहीं भी जाएंगे।
उसके बाद अगर मैं बात करूँ फूड की, यानी खाने की, तो ये एज ए फूड भी, एज ए फोडर भी हमारा इस्तेमाल किया जाता है। छोटे छोटे जो एनिमल्स होते हैं, देखो जहाँ पे उगेंगे ना मॉइस्ट एरिया, हिली एरियाज में जहाँ होंगे एनिमल्स तो वहाँ पे भी होंगे, ठीक है। कार्निवोर्स भी होते हैं, ओमनीवोर्स भी होते हैं भैया, ठीक है। हर तरह के वहाँ पे हमारे हर्बीवोर्स भी होते हैं। जो हर्बीवोर्स होते हैं वो इनके ऊपर, वो ब्रायो के ऊपर भी डिपेंडेंट थे और साथ में टेरिडो के ऊपर भी डिपेंडेंट, यानी कि खाने की उसमें भी इसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। अगर मैं कहूँ फॉसिल फ्यूल तो उसमें भी ये इस्तेमाल होते हैं भैया। फर्टिलाइजर्स भी ये होते हैं, यानी कि फर्टिलाइजर्स का तो हम सबको पता है फर्टिलाइजर्स क्या होते हैं, नाइट्रोजन फिक्सिंग वगैरह ये सब चीज़ें हमारी चलती हैं इसमें। मेडिसिन में बोलो कि कुछ टेरिडोफाइट्स ऐसे हैं जिनको हम दवाई के रूप में भी इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। मेडिसिनल यूज भी उनका होता है, मेडिसिनल पर्पज भी उनका होता है। तो भैया ये हमारे क्या थे, टेरिडोफाइट्स थे। और यहीं पे हमारा टेरिडोफाइट जो है यूज के साथ आज खत्म हो गया है। हमारा एक क्लास का ही था ये, ज़्यादा कुछ इसमें था नहीं। तो आज के लिए इतना ही क्लास, कल फिर मिलेंगे इसी समय पर यहीं पे आपके अपने चैनल, चैनल पर Rajasthan Adda247 पर। अगर किसी को कोई भी क्वेश्चन है इस टॉपिक में या किसी भी टॉपिक में, तो किसी भी तरह का क्वेश्चन है तो उसके कमेंट सेक्शन में पूछो, आपको आंसर किया जाएगा, आपको आंसर मिलेगा उसका, ठीक है। अगर आपको सेशन पसंद आए तो उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, ठीक है। आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलेंगे इसी समय पर इसी चैनल पर।